किसान साथियों, ये है Powertrac EURO पचपन नेक्स्ट सुपर मैक्स सीरीज़ का Tractor है, मतलब टॉप model Tractor है आपका। लाइटिंग इसकी अगली वाली लाइटिंग पूरी की पूरी एलईडी दी गई है। पीछे वाले इंडिकेटर्स वगैरह आपको नॉन एलईडी मिलते हैं। आगे फैक्ट्री फिटेड बम्पर भी इंक्लूड है आपके प्राइस के अंदर ही। दूसरी साइड से आप Tractor की लुक देख सकते हैं, काफ़ी शानदार Tractor है, पचपन एचपी कैटेगरी का। बैटरी बॉक्स को साइड में माउंट किया गया है। किसान साथियों, Tractor सिंगल पीस बोनेट के साथ आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर आपको पचपन एच पी अठारह सौ पचास इंजन रेटेड आरपीएम, चार सिलेंडर, नॉन टर्बो, छत्तीस सौ अस्सी सीसी का इंजन मिलता है, जिसका बोर अट्ठानवे एम एम और स्ट्रोक 122 एम एम है। किसान साथियों, एवीएल टेक्नोलॉजी का इंजन है, मतलब लीक प्रूफ है। आपका इंजन कभी भी लीकेज वगैरह की दिक्कत इस इंजन इंजन में नहीं आएगी और लॉन्ग लाइफ चलने वाला इंजन है छत्तीस सौ अस्सी सीसी का। किसान साथियों, माइको बॉस कंपनी का इनलाइन पंप चार सिलेंडर इंजन तक डीजल पहुंचाने के लिए दिया गया है। वाटर सेपरेटर और एक डीजल फिल्टर, मतलब सिंगल डीजल फिल्टर आपको इस Tractor के अंदर मिलता है। काफ़ी अच्छे से मैनेज किया गया है। केयर बटन की सुविधा आपको इस Tractor के अंदर भी मिलती है। एस्कॉर्ट्स कंपनी के लगभग सभी ट्रैक्टर्स में केयर बटन की सुविधा आपको दी जाती है। पावर स्टीयरिंग के ऑयल का टैंक या ऑयल का कंटेनर आपको सेपरेट दिया गया है, मतलब आपके पिछले हिस्से का तेल पावर स्टीयरिंग में नहीं चलेगा, जिससे आपका Tractor मेंटेनेंस फ्री रहेगा। आपके पावर स्टीयरिंग में चलने वाला डेढ़ से दो लीटर ऑयल आपको चेंज करना पड़ेगा। किसान साथियों, कारो वाला कूलिंग सिस्टम है, कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर के साथ दिया गया है, जिससे आपको बार बार कूलेंट डालने की कोई झंझट नहीं है। एयर क्लीनर इसमें ऑयल बाथ टाइप का दिया गया है, मतलब गीला वाला, जो कि थ्री स्टेज क्लीनिंग करता है और प्री प्री क्लीनिंग के साथ आता है। किसान साथियों, नेक्स्ट सीरीज़ का Tractor है, कम से कम इसमें ड्राई टाइप का एयर फिल्टर होना चाहिए था। एल्यूमिनियम का रेडिएटर दिया गया है। Tractor के फ्रंट टायर आपको सात पचास सोलह के मिल जाते हैं। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग इस Tractor के अंदर मिल जाता है, मतलब आपके पावर स्टीयरिंग को ऑपरेट करने के लिए दो रोड दी गई हैं, दोनों साइडों में अलग अलग रोड इसके अंदर आपको मिलती है आपके पावर स्टीयरिंग को चलाने के लिए। फ्रंट एक्सल एडजस्टेबल है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसके अगले वाले एक्सल को एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। Tractor में आपको हाइड्रोलिक का पंप अलग मिलता है, पावर स्टीयरिंग का पंप अलग मिलता है, जिसे हम टेंडम पंप बोलते हैं।
अलग मिलने का फ़ायदा ये होता है कि दोनों चीज़ें काफ़ी ईजी और स्मूथली वर्क करती हैं, मेंटेनेंस फ्री रहती हैं। बैटरी बॉक्स को साइड में माउंट किया गया है। दोनों साइड आपको आपके पैरों को इंजन की गर्मी से बचाने के लिए हीट सील्ड के गार्ड दिए गए हैं। किसान साथियों, प्लेटफॉर्म देखिए क्या शानदार है और कितना स्पेस Tractor के प्लेटफॉर्म के अंदर दिया गया है। किसान भाई को ड्राइव करते समय, ऑपरेट करते समय कोई दिक्कत नहीं होगी। काफ़ी ऊंचे लगभग सपाट प्लेटफॉर्म Tractor का दिया गया है। किसान साथियों, फुल्ली एडजस्टेबल सीट आपको मिलती है, आगे पीछे, ऊपर नीचे, और अपने वजन के हिसाब से भी आप इस सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। हाइड्रोलिक लॉक आपको मिलता है और आप अपनी हाइड्रोलिक के उठने और गिरने की स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए भी एक वॉल्व दिया गया है। लगभग सभी फीचर Tractor की हाइड्रोलिक से संबंधित आपको मिल जाते हैं। साइड शिफ्ट गियर बॉक्स है। स्पीकर लगाने के लिए दोनों साइडों में दो स्पीकर बॉक्स दिए गए हैं। म्यूजिक सिस्टम वगैरह आप काफ़ी अच्छे से Tractor के अंदर लगा सकते हैं। साठ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। पिछले टायर आपको सोलह नौ अट्ठाईस, चौदह नौ अट्ठाईस दोनों ही ऑप्शन किसान भाई के लिए कंपनी अवेलेबल करा रही है। पिछला हिस्सा काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाया गया है। अगर इसके पिछले एक्सल की बात की जाए तो इसके अंदर आपको इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की तकनीक का सीधा एक्सल दिया गया है, जीरो ग्रीसिंग पॉइंट के साथ, मतलब आपका पूरे का पूरा पिछला हिस्सा तेल में डूबा हुआ है, आपको इसमें ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। किसान साथियों, प्लेनेटरी गियर ड्राइव देना चाहिए 50 एचपी कैटेगरी के ऊपर ट्रैक्टरों में, लेकिन कंपनियां अभी भी नहीं दे रही हैं, Powertrac भी नहीं दे रही है, पता नहीं क्यों नहीं दे रहे हैं। हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी आपको 2000 केजी की मिलती है, एडीडीसी टाइप की कैटेगरी टू की, और आपको दोनों ही लिंकों पर लिंक लेवल करने के लिए अलग-अलग जैक दिए गए हैं, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। तीन सेंसिंग पॉइंट आपको मिलते हैं आपकी हाइड्रोलिक पर लगे हुए इंप्लीमेंट को मिट्टी के अनुसार सेंस करने में। एडजस्टेबल हिच दिया गया है, ऊपर से नीचे आप अपने हिच को एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसके अंदर छियालीस दशमलव आठ एच पी, लगभग सैंतालीस एच पी, सिक्स स्प्लाइन, पाँच सौ चालीस आर पी एम वाली पीटीओ लगी हुई, जो कि अपने पाँच सौ चालीस R P M अठारह सौ दस इंजन रेटेड आर पी एम पर निकालती है। किसान साथियों, Tractor के अंदर सुपरमैक्स मॉडल्स के अंदर आपको मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिलता है, मतलब हर गियर में पीटीओ के अलग चक्कर आपको मिलते हैं। क्यूआरसी कपलर डबल मिलता है, MB plough, laser leveller, tripping trolley, आप कुछ भी इसके अंदर लोडर डोजर वगैरह चला सकते हैं। और दूसरी अच्छी बात यह है कि क्यूआरसी कपलर को मैनेज करने के लिए आपको डबल एक्टिंग वॉल्व दिया गया है, जिसकी काफ़ी हेल्प होती है जब आप क्यूआरसी कपलर यूज़ करते हैं। दूसरी कंपनी अभी भी चार्ज कर रही है, इसके लिए अलग से आपको सत्रह से बीस हज़ार रुपये लगाने पड़ते हैं, लेकिन Powertrac आपको company fitted QRC coupler lever के साथ दे रही है। ऊपर से आप Tractor की लुक देखिए, काफ़ी शानदार। ये है Tractor का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ।
पार्किंग बटन आपको मिलता है लेफ्ट हैंड साइड पे चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन करने के लिए। राइट हैंड साइड पे आपको इंडिकेटर्स लेफ्ट और राइट और हैंड रेस के ऑप्शन मिल जाते हैं। किसान साथियों, स्टीयरिंग व्हील काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ही छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है। पावर स्टीयरिंग के Tractor में हमेशा छोटा स्टीयरिंग व्हील ही सही रहता है। नीचे डैशबोर्ड पे आपको mobile charging port, horn, lower beam, upper beam transfer करने के लिए एक बटन दिया गया है। राइट हैंड साइड पे आपको की स्विच, इंजन को बंद करने के लिए एक वॉल्व और नीचे भी आपको लाइटिंग की थोड़ी फंक्शनैलिटी दी गई है। दोनों साइड में हीटिंग के गार्ड हैं, वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अगर Tractor के क्लच की बात की जाए तो Tractor के अंदर आपको डबल क्लच मिलता है। ये वाला क्लच आपको सिर्फ ट्रांसमिशन रोकने के लिए, मतलब आपके पिछले टायर को रोकने के लिए है, गियर शिफ्ट करने के लिए है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर अगर गियर बॉक्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 12 गियर आगे जाने के लिए, तीन गियर पीछे जाने के लिए, 15 gear speed low high medium के साथ Tractor में दी गई है। साइड शिफ्ट गियर है फुल कांस्टेंट मैश तकनीक के साथ, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ ये है पीटीओ का अलग से लीवर, मतलब पीटीओ का इंडिपेंडेंट क्लच। पीटीओ का इंडिपेंडेंट क्लच है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात मुझे लगी जो नेक्स्ट सीरीज़ के अंदर इन्होंने अपडेट किया है Powertrac वालों ने। पीटीओ का सेपरेट क्लच हर एक Tractor में होना चाहिए। और यहाँ पर नीचे आपको पीटीओ का लीवर मिलता है, आगे करने पर 540 और पीछे करने पर मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ में इंगेज हो जाने वाला लीवर आपको दिया गया है। तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मल्टी प्लेट के साथ इस Tractor में आते हैं। हैंड रे है, फुट रेस्ट भी आपको नीचे मिल जाती है। ये है इसका main gear lever one two three four reverse. दोनों ही असली साइड शिफ्ट कंपनी अपने गियर लीवर्स को बताती है। और पीछे आपको राइट हैंड साइड पे पोजीशन कंट्रोल, ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर मिलते हैं आपकी 2000 किलो की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। किसान साथियों, यहाँ पर आपको कितने आरपीएम में कौन से गियर में कितनी स्पीड मिलेगी उस सब के बारे में जानकारी दी गई है। आप अधिक जानकारी इस चार्ट को पढ़कर ले सकते हैं। तो किसान साथियों, यही सब कुछ था Powertrac EURO 55 नेक्स्ट के बारे में। इसकी कीमत सात लाख पचास हज़ार रुपये रखी गई है। कीमत जगह और model के अनुसार चेंज भी हो सकती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना कीमती सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।